Welcome to experts competition दोस्तों। bpsc_mains में जो सबसे अधिक रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं, जैसे मधुबनी पेंटिंग, पटना कलम शैली और पाल कला और मौर्य कला, ये चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो हर साल रिपीटेड होते हैं। उनको बारीकी से देखेंगे, एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण है और यह प्रबल संभावनाएं बनी रहती है इनके आने की। यहाँ पे पटना कलम शैली, उसकी उत्पत्ति और विशेषता के संदर्भ में क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका आंसर निम्न प्रकार से दिया जाता है। भारतीय चित्रकला की उत्पत्ति प्राचीन काल से है, जब हमारे पूर्वज अपने जीवन और रीति रिवाज का चित्रण दीवारों पर किया करते थे। साहित्यिक अभिलेख से पता चलता है कि प्रारंभिक काल से ही चित्रकारी विद्वान और धार्मिक दोनों को ही कलात्मक अभिव्यक्ति का एक महत्वपूर्ण रूप प्रदान कर, करता आया है। मुगल के आगमन के बाद भारतीय चित्र शैली को नया आयाम मिला और उसकी शैली ने चित्रकला में कई ऐसे भारतीय विद्यालयों को प्रभावित किया जिसकी उत्पत्ति बाद में हुई थी। पटना कलम शैली या पटना स्कूल ऑफ पेंटिंग उन स्कूलों में से एक था जो बिहार में अठारहवीं से बीसवीं शताब्दी की शुरुआती दिनों में मुगल चित्रकला का एक आदर्श था। पटना कलम शैली की उत्पत्ति के संदर्भ में पटना कलम शैली की उत्पत्ति ब्रिटिश शैली के संयोग से अंग्रेजों के संरक्षण में हुआ था। मुगल साम्राज्य के पतन के दौरान शाही दरबार में कलाकारों को प्रश्रय नहीं मिलने के कारण इनका पलायन अन्य क्षेत्रों में होने लगा था। इसी क्रम में 1760 के लगभग पलायित चित्रकार जो थे वह तत्कालिक राजधानी पाटलिपुत्र वापस आ गए। इन पलायित चित्रकारों ने राजधानी क्षेत्र में तथा उन आसपास क्षेत्रों में बसकर स्थानीय अभिजात वर्ग के संरक्षण में चित्रकला के क्षेत्रीय रूप को विकसित किया। यह चित्रकला शैली ही पटना कलम या पटना शैली कही जाती है। इसके फिगर के संदर्भ में देखिए, यह पटना कलम शैली है। ये फिगर में आपको दिखाई जो दे रहे हैं, ये जीता जागता उदाहरण है। अगर हम पटना शैली की विशेषता को समझें तो पटना कलम शैली की विशेषता एक दो यहाँ से फिगर आप बना सकते हैं और फिगर के संदर्भ में उसको बारीकी से डील कर सकते हैं। तो यहाँ पे कोई एक फिगर ले लेंगे, फिगर बना देंगे और उस फिगर के नीचे से लिखेंगे एक सीरियल नंबर से कि इस चित्र शैली में व्यक्ति चित्रों की प्रधानता होती है तथा इस शैली में उकेरे गए चित्र या उभरे हुए चित्र आम जीवन की त्रासदियों को दर्शाया जाता है।
अधिकांश अधिकांश चित्रकारी लघु श्रेणी की होती है और अधिकतर कागज़ पर बनाई जाती है। बाद में इस तरह की चित्रकारी हाथों की, हाथी के दांत पर भी किया जाने लगा। दैनिक जीवन पर चित्रकारी इस शैली में बहुयात में है। चित्रकारी का विषय दैनिक मजदूर, मछली बेचने वाले, टोकरी बनाने वाले पर आधारित होती थी। चित्रकला की इस शैली में देसी पौधे, छाल, फूलों और धातुओं से बने रंगों का इस्तेमाल होता था। अधिकांशतः गहरे भूरे, गहरे लाल, हल्का पीला और गहरे नीले रंगों का प्रयोग किया गया है। इस शैली के प्रमुख चित्रकार सेवक राम, हुलास लाल, जयराम, शिवदयाल आदि हैं। चूँकि इस शैली के अधिकांश चित्रकार पुरुष हैं, इसीलिए इसे पुरुषों की चित्र शैली भी कहा जाता है। इस शैली में चित्र की आकृति को रेखांकित करने के लिए पेंसिल का प्रयोग किए बिना ब्रश से सीधे चित्रकारी किया जाता है। इस तकनीक को आमतौर पर कजली सिहाई के नाम से भी जाना जाता है। तो यह पटना जो कलम शैली है वह कजली सिहाई और पुरुषों की चित्र शैली, पुरुषों की चित्र शैली और इसे पटना स्कूल ऑफ पेंटिंग तीनों नाम से जाना जाता है। इस संदर्भ में जो भी मुख्य तथ्य थे उनको बारीकी से डील किया गया है। एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।